नमस्कार, बिल्कुल आसान तरीके से स्टेप बाय स्टेप अभी हम एच सी फाइंड करेंगे गिवन नंबर के लिए। तो हमें सर्वप्रथम यहाँ मिला हुआ है चार सौ इकतालीस, ठीक है। इसकी गुणनखंड करेंगे। गुणनखंड करने के लिए हमें अपने प्राइम नंबर से डिवाइड करना होता है। ये आपके एक से लेकर दस तक के प्राइम नंबर है जो आपको हमेशा याद रहने चाहिए। अब देखिए अपने विभाज्यता के नियम याद करो। दो से कौन सी संख्याएँ विभाज्य होती है जिनका इकाई अंक क्या हो? ज़ीरो, दो, चार, छः, आठ। वे संख्याएँ दो से विभाज्य होती है। क्या ये दो से विभाज्य है? नहीं है। लेकिन आगे तीन से देखो, तीन का भाग जा रहा है आपका एक बार, चार त्रि बारह और सात त्रि इक्कीस, ठीक है। फिर इसमें तीन का भाग जा रहा है कितना? चार बार और नौ बार। फिर इसमें सात का भाग जा रहा है उनचास में कितना? सात बार। सात में सात का भाग आपका एक बार। पाँच सौ सड़सठ के हम चेक करें तो ये भी आपका तीन से विभाज्य है, भाग गया एक बार और आठ त्रि चौबीस, नौ त्रि सत्ताईस, ठीक है। पाँच सौ सड़सठ भाग तीन। फिर इसमें तीन का भाग जा रहा है कितनी बार? छः बार, तीन बार। फिर इसमें तीन का भाग जा रहा है कितना? दो बार, एक बार। फिर इसमें तीन का भाग जा रहा है सात बार, सात में सात का भाग आपका एक बार। सिक्स नाइन्टी थ्री के देखते हैं तो ये भी आपका तीन से विभाज्य है, भाग या दो बार, तीन बार, एक बार। फिर इसमें तीन का भाग जा रहा है सात त्रि इक्कीस, फिर सात त्रि इक्कीस। अब इसमें आपका सात का भाग जा रहा है एक बार, एक बार। फिर ग्यारह में ग्यारह का भाग आपका एक बार। आपका एच सी एफ क्या होता है? देखिए एक ट्रिक से सीखेंगे, इसका फुल फॉर्म याद करो। क्या होता है? Highest common factor. H C F यानी कॉमन फैक्टर लेना है। कॉमन फैक्टर क्या होता है? ऐसा फैक्टर जो यहाँ भी है, यहाँ भी है, यहाँ भी है। कौन आ गया? तीन। दोबारा देखो, तीन यहाँ भी है, यहाँ भी है, यहाँ भी है। फिर देखो आपका सात यहाँ भी है, यहाँ भी है, यहाँ भी है, ठीक है। अब देखो आपका सात यहाँ है लेकिन यहाँ नहीं है, ग्यारह यहाँ है, मतलब इतने ही कॉमन फैक्टर, ठीक है। ऐसे ट्रिक्स आप इसको समझ सकते हैं। अब हमने इनका गुणा करना है, सात त्रि इक्कीस, इक्कीस गुणा तीन तिरसठ, यही आपका एच सी एफ है। बिल्कुल आसान है।